So guys track your account recovery status, जब आप यहाँ पर क्लिक करते हो ना तो आपका जो डिसीजन मेड है वो रेड हो रहा है। आपके पास सही इन्फॉर्मेशन है, आप डॉक्यूमेंट डाल लो, लेकिन आपका डिसीजन मेड रेड हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इस वीडियो को देख लो, आपका जो रिकवरी स्टेटस है वो यहाँ पर डिसीजन मेड ग्रीन हो जाएगा। इस वीडियो को पूरा देखना है, एक ऐसा खतरनाक ट्रिक देने वाला हूँ जिसको यूज करके डिसीजन मेड ब्लू हो जाएगा। चलिए आपको सिखा देते हैं। सो गाइस, हाँ, हमारे पास जो रिकवरी स्टेटस है वो मैंने मतलब इतना ट्राई कर लिया। अब आप Facebook अकाउंट अगर आपका लॉक है तब देख लो, या फिर आपका अकाउंट हैक्ड हो चुका है, या फिर टू स्टेप वेरिफिकेशन को आप bypass कर रहे हो और आपका जो डिसीजन मेड है वो रेड हो रहा है और आप मतलब सही इन्फॉर्मेशन ले रहे हो, डॉक्यूमेंट आपके पास सही है, फिर भी आपका डिसीजन मेड यहाँ से रेड आ रहा है। मैंने इतनी बार डॉक्यूमेंट डाली है, हर बार डॉक्यूमेंट मेरा जो डॉक्यूमेंट है वो Facebook रिजेक्ट मार रहा है। भाई मेरे को खुद नहीं समझ में आ रहा कि मैं क्या करूँ। इतनी बार डॉक्यूमेंट मतलब 7 से 8 दिन तक मैं यहाँ पर लगा हुआ हूँ, लेकिन इनका एक ही रिप्लाई आता है, एक ही रिप्लाई आता है कि भाई ये डिसीजन मेड को रेड कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हमें ट्रिक मिल चुका है कि डिसीजन मेड को ब्लू कैसे करना है, ब्लू टिक हमें कैसे मिलेगा, कैसे लगेगा ब्लू टिक। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, क्लियरली ट्रिक समझा देता हूँ। अगर ट्रिक समझ में आता है, आपका काम बनता है, तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना है चैनल को, ठीक है ना। तो आप क्या गलती करते हो कि आपको डिसीजन मेड रेड दिखाता है, तो आप बहुत गलतियाँ करते हो। वो गलतियाँ बताऊंगा और कैसे उनको सुधारना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। फ़िलहाल डॉक्यूमेंट ऐड करने के लिए हम नेक्स्ट वगैरह कन्फर्म आइडेंटिटी को bypass करने के लिए हम जो है ना ये दिस लिंक वाले ऑप्शन पे जाते हैं, क्योंकि कभी-कभी ना वहाँ पर समथिंग वेंट रॉन्ग आ जाता है लिख करके। जीमेल वगैरह हम अपना डालते हैं, जीमेल हमारा आ गया, हम इस पर सेंड कोड पे क्लिक करेंगे, कोड हमारे जीमेल पे आ जाता है, उठा करके हम पेस्ट कर देते हैं, नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद अब हम डॉक्यूमेंट ऐड करते हैं, सी मोर पे जा करके हम टू डॉक्यूमेंट एक साथ डाल देते हैं। तो यहाँ से डिसीजन मेड आपका रेड हो सकता है, आपको यहाँ से नहीं डालना है डॉक्यूमेंट, आपको यहाँ से नहीं डालना है। उसके बाद आप आइडेंटिटी कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ब्राउज फोटोज पे जा करके ना आप अपनी गैलरी से डॉक्यूमेंट को ऐड कर देते हो। यहाँ से भी आपने डॉक्यूमेंट नहीं डालना। अब आप बोलोगे भाई डॉक्यूमेंट कैसे डालें, तो भाई डॉक्यूमेंट डालने का एक नया तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको यहाँ इसको मतलब डिलीट कर देना है अगर आपने डाला हुआ, तो अगेन आपको प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है ना। प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अगर आपका डिसीजन मेड रेड आ रहा है ना, तब आपको ट्रिक यूज करना, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। अब आप ब्राउज़र पे मत जाओ, आपको डायरेक्ट कैमरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो आपको डॉक्यूमेंट रहता है आपको उसको हाथ में पकड़ लेना है और उसका एक पिक यहाँ से अच्छा सा क्लियर सा ले लेना। जैसे कि मैं अभी आपको डिस्प्ले पे दिख रहा हूँ, हालांकि मैंने वीडियो को ब्लर कर रखा है, बट आप अपने हिसाब से समझ लेना। तो जैसे ही आपका पिक यहाँ पर क्लियर हो जाता है तो आपको यहाँ पर इसको अपलोड करना है, उसको सबमिट मार देना है। सबमिट मारने के बाद हो सकता है कि सबमिट होते होते आपका अकाउंट अनलॉक हो जाए। ये अकाउंट मेरा सबमिट होते होते अनलॉक हो गया था क्योंकि मैंने इसको नए तरीके से डॉक्यूमेंट को अपलोड किया था। इन्फॉर्मेशन अगर आपके पास करेक्ट डॉक्यूमेंट आपके हाथ में है, सही है और आपका डिसीजन मेड रेड हो रहा था तो अब वो रेड नहीं होगा, आपका ब्लू हो जाएगा। रिकवरी स्टेटस जब आपका आएगा ना तो डिसीजन मेड आपका ब्लू हो जाएगा, यानी कि डॉक्यूमेंट आपका एक्सेप्ट Facebook ने कर लिया क्योंकि नए तरीके से हमने डॉक्यूमेंट को ऐड किया, अपलोड किया और हमारा मतलब यहाँ से हो गया। तो नोटिफिकेशन Facebook को जो भेजता है ना एक्सेस लिंक है वो हमारे पास भेज दिए। हालांकि मैंने इस लिंक को यूज़ कर लिया, ऑफिशियल Facebook में मैंने इस लिंक का यूज़ कर लिया था, लेकिन फिर भी मैं आपको ब्राउज़र से दिखा देता हूँ। ये ब्राउज़र मेरा है, ठीक है ना। तो अब मेरा जो अकाउंट है यहाँ पर अभी भी लॉक पड़ा हुआ है और मैंने जो सिक्योर जो मतलब एक्सेस लिंक Facebook ने भेजा इसको कॉपी कर रखा है, पेस्ट कर दिया। लेकिन गाइस पेस्ट करने के बाद यहाँ से मेरे को link expired दिखा रहा है क्योंकि ऑलरेडी इस लिंक का मैं यूज कर चुका हूँ। तो ऑफिशियल Facebook से मैंने इस लिंक का यूज़ किया था, जैसे कि आप डिस्प्ले पर देख रहे हो। ये अकाउंट मतलब चार फरवरी से लॉक पड़ा हुआ है। मैं गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने वाला हूँ। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद, ठीक है ना, अब भी जो है ना मेरा अकाउंट यहाँ से ऑटोमेटिकली अनलॉक हो गया क्योंकि मैंने ऑलरेडी डॉक्यूमेंट ऑफिशियल Facebook से डाला था और यहाँ से अपलोड होते थे, सबमिट होते होते ऑटोमेटिकली अनलॉक हो गया। तो कहने का मतलब यही है, अगर आपका डिसीजन मेड रेड आ रहा है और आप उसको ब्लू करना चाहते हो, सही इन्फॉर्मेशन है, डॉक्यूमेंट आपके हाथ में रखा हुआ है, डिसीजन मेड आपका रेड आ रहा है, तो आप इस ट्रिक को यूज करके hundred percent decision made blue कर सकते हो और आप अपने अकाउंट को अनलॉक कर सकते हो। सो वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और कोई भी क्वेरी Facebook से रिलेटेड अगर आपकी रहती है तो कमेंट में मेंशन जरूर कीजिएगा। हर हर कमेंट को रीड किया जाता है और जितना मेरे को बेटर लगता है मैं रिप्लाई भी उसका जरूर कर देता हूँ। बाकी आप Instagram पे आकर के डीएम कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम Facebook से रिलेटेड अगर आपकी रहती है तो पूरी पूरी कोशिश की जाती है इसको सोल्व करने के लिए। ये अकाउंट हो चुका है unlock. Go to news feed पे जाकर के मैं आपको दिखाता हूँ प्रोफाइल ताकि आपको कन्फर्म हो जाए कि अकाउंट हो चुका है अनलॉक। सो जिस भाई का जिस दोस्त का अकाउंट है उसको दे दिया जाएगा। बाकी ठीक है, हाँ, इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ कल को या फिर परसों को। Bye, tata, love you all.